हेलो एवरीवन, इस वीडियो में Infibeam Avenues Ltd को देख लेते हैं। आज फाइनली जो हम लोग ने टारगेट लिए थे ट्वेंटी नाइन रुपये फिफ्टीन पैसे वो आते हुए दिख गए। और ये भी देखिए कि स्टॉक वहीं पे जस्ट वहीं पे पहुंच के आपका सेलिंग फेस करता हुआ दिख रहा है। आगे स्टॉक कैसा परफॉर्म कर सकता है उसको यहाँ पे निकालने की कोशिश करते हैं। कंपनी के नतीजे भी आए वो बहुत अच्छे देखने को मिले। स्टिल आप लोगों के डाउट थे कि क्या वो टारगेट आएंगे भी ट्वेंटी नाइन के कि नहीं। आज देखिए वो टारगेट आ गए। मैंने इस स्टॉक को कैसे टाइम किया, आपको पुराने वीडियो जरूर देखने चाहिए, आप बहुत कुछ सीखेंगे यहाँ पे इन्फीबीम में। इस स्टॉक को मैंने साढ़े बारह के लेवल पे निकाला था। आपने अगर मेरे पुराने सारे वीडियो देखे हैं तो ये भी देखा होगा, ये साढ़े बारह पे चलता था, वहाँ से इसको कवर कर रहा हूँ। छोटा विप्रो कहता था मैं इसे। और स्टॉक ने आप देख रहे हैं किस प्रकार के अभी टारगेट दिखाए हैं। मैं उम्मीद करता था कि पैसे डबल करेगा, आप देखिए वो तेरह रुपये का शेयर ट्वेंटी नाइन पहुँच गया। मैंने कैसे निकाला इसे, ये तीस अप्रैल वाले वीडियो देखिए, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अभी स्टॉक में क्या हो सकता है वो निकाल लेते हैं। नतीजे देखें बहुत अच्छे देखने को मिले। IT से कंपनी बिलोंग करती है। रिसेंट का क्वार्टर भी पकड़ें, एट हंड्रेड करोड़ की सेल्स होती थी, अभी देखिए सेल्स नाइन हंड्रेड करोड़ के ऊपर जा रही है। इबिटा देखिए सेवेंटी का होता था, सिक्सटी सेवन। इंटरेस्ट देखिए यहाँ पे, मतलब जो डेट थी वो कंपनी ने कम की हुई है। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखें, इस बार कंपनी ने फिर फोर्टी वन करोड़ फोर्टी टू करोड़ का प्रॉफिट बनाया। इससे पहले फोर्टी वन करोड़ के प्रॉफिट पे थी, एक साल पहले का प्रॉफिट थर्टी फाइव करोड़ का यहाँ पे देखने को मिल रहा था। तो कंपनी फाइनेंशियली तो बहुत अच्छी कर रही है और शेयर होल्डिंग भी यहाँ पे अच्छी बनी है। बस ये ध्यान रखिएगा कि प्रमोटर ने अपने रिसेंटली जो है वो स्टेक घटाना शुरू कर दिया है। वहीं पे डी आई ए अपने स्टेक बढ़ा रहे हैं, कोई बहुत नहीं बढ़ा है। और एफ आई ए की कोई खास एक्टिविटी यहाँ पे अभी रिसेंट की बात करें तो देखने को नहीं मिली, ना एफ आई ए ना डी आई ए। तो स्टॉक के टारगेट तो आ गया, जो हम लोग ने प्रिडिक्शन किया वो भी यहाँ पे सही हो गया। मैं यहाँ से उम्मीद क्या कर रहा था इस स्टॉक में साढ़े बारह क्यों मेरा लेवल आ रहा था, क्योंकि ये चैनल में ट्रेड करता था, आपने देखा भी था, पहले सपोर्ट था, रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट काम कर रहे थे, तो ये टारगेट ले रहा था नाइनटीन के, जो यहाँ सही काम करे। फिर हम लोग ने ब्रेकआउट निकाला था कि ब्रेकआउट के बाद ये डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, तो यहाँ से ये वाले टारगेट भी आ गए, वो भी सही निकल गया। एक और बीच में इसमें पैटर्न बनना शुरू हुआ था, अभी रिसेंट की बात करें कि ये ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट लेता था, वो भी सही काम कर गया। तो यहाँ तक जितने टारगेट थे सब आ चुके हैं। अब अगर आपको ऊपर के टारगेट ले जाने हैं, जो कि मुझे लगता है अगर ये ऐसे ही चलता रहा, नतीजे ठीक देखने को मिले, हो सकता है आपको थर्टी फाइव देखने को मिल जाए। थर्टी फाइव थर्टी सिक्स के अगर आप टारगेट ले रहे हैं तो चाहिए, अगर आपके पास स्टॉक है कुछ गेन निकाल सकते हैं। अगर आप देख रहे हैं ट्वेंटी नाइन पे सेलिंग फेस कर रहा है, अदरवाइज़ जितनी क्वांटिटी है सबका आप स्टॉप लॉस जो है वो इस समय ट्वेंटी सिक्स के नीचे कर सकते हैं, क्योंकि आप थर्टी फाइव के टारगेट लेके जा रहे हो, क्योंकि आपका स्टॉक ऑलरेडी टारगेट पे आ गया है। तो इस तरीके की आप स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जो कि ठीक होने वाली है कि आप कुछ परसेंट तो देंगे ही ना अपना स्टॉप लॉस के लिए, तभी तो आप वो थर्टी फाइव थर्टी सिक्स का जो है वो टेक प्रॉफिट ले जाएंगे। तो इस तरीके से स्टॉक को आप अभी डील कर सकते हैं। रही बात इसके सपोर्ट की, तो ये आपका ई एम ए हंड्रेड और टू हंड्रेड से बहुत अच्छा बाउंस बैक होता है, आपने पहले भी देखा है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे स्टॉक के नीचे आने का वेट करना पड़ेगा कि अगर ये यहाँ सेलिंग फेस कर रहा है, नीचे आ रहा है, तो वो बेहतर होने वाला है। लाइक ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री ये इसके बेहतर लेवल होते हैं, यहाँ से यूँ बाउंस बैक करे, क्योंकि यहाँ पे भी ये चैनल में ट्रेड कर रहा है। ये देखिए, तो ऊपर रेजिस्टेंस फेस करेगा तो नीचे आ सकता है, ये सपोर्ट बनेंगे ट्वेंटी नाइनटीन के पास, फिर ये ऊपर इस तरीके से ट्रेड करने लगेगा। अभी इससे पहले क्या था, ये इस तरीके की चैनल में ट्रेड कर रहा था। आसान है, इसको ऑब्जर्व करिए। देखिए ये चैनल बन रही थी, उससे पहले ये चैनल बन रही है, और हो सकता है नहीं ब्रेक कर पाए तो ये चैनल बनने लग जाए, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको टाइम कर सकते हैं। भागना होगा तो स्टॉक अब थर्टी के ऊपर निकलेगा, सस्टेन करेगा, तब वो आपका थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स के टारगेट दिखाएगा। उसके लिए आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का सहारा ले सकते हैं, या तो फिर ब्रेकआउट का वेट करिए वीकली टाइम फ्रेम पे कि अगर आप इसमें अब जो नेक्स्ट ट्रेड पकड़ सकते हैं वो ब्रेकआउट ही बनेगा कि ये थर्टी के ऊपर सस्टेन कर जाए, थर्टी, थर्टी वन, तब आपका ब्रेकआउट बनेगा। जो स्टॉप लॉस आप रखेंगे वो ट्वेंटी सिक्स रुपये के पहले इनिशियल स्टेज में उससे पहले आएगा, उससे नीचे ही आएगा। फिर आप यहाँ पे जो टेक प्रॉफिट ले जाएंगे वो थर्टी फाइव के होंगे, तो लगभग वन रेशियो वन में ही आपका फिर वो रिस्क टू रिवॉर्ड यहाँ पे चलेगा। इस तरीके से आपका इन्फीबीम चल रहा है। वरना जनरली मैं ऐसे स्टॉक में जैसे टारगेट आ गया तो कुछ गेन या तो निकालता हूँ या फिर ऑब्जर्व करता हूँ कि क्या यहाँ पे सेलिंग बन भी रही है कि नहीं, निकालूँ पैसे या नहीं। और मुझे लगा कि सेलिंग बन रही है तो पैसे निकाल लिए, क्योंकि पैटर्न ऐसा बन रहा है। अदरवाइज़ कुछ गेन निकाले और बाकी का जो ट्रेडिंग स्टॉप लॉस है उसको ट्वेंटी सिक्स के नीचे प्लेस कर लिया और टेक प्रॉफिट थर्टी फाइव तक खींच दिए। इस तरीके से मैं स्ट्रेटजी यहाँ पे प्लान करता हूँ। और कभी फ्रेश बैंक ढूंढनी हुई तो मैंने ये ऑब्जर्व किया कि ऐसे बन रहा है पैटर्न, तो यहाँ पे भी अगर ऐसा पैटर्न बनने लग गया तो ट्वेंटी फोर है, बेस्ट लेवल होगा, सॉरी ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू। अदरवाइज़ मुझे एग्रेसिव Trading करनी होगी तो मैं ब्रेकआउट पकड़ने की कोशिश करूँगा जो थर्टी वन के आसपास होगा। थर्टी वन, थर्टी के ऊपर स्टॉक निकलेगा तो ये ब्रेकआउट में कंसीडर होगा। वीकली टाइम फ्रेम की मैं बात कर रहा हूँ। इस तरीके से दोस्तों मैं इन्फीबीम को यहाँ पे टाइम करता हूँ। होपफुली दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा, कोई डाउट नहीं रहे होंगे। मैंने कैसे स्टॉक को निकाला, इसके फाइनेंशियल अच्छे चल रहे थे, साढ़े बारह पे चलता था। पुराने वीडियो देखिए, काफ़ी कुछ सीखने को आपको मिलेगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतनी ही रखता हूँ, फिर मिलता हूँ अगले वीडियो में। This is me Shalabh Dixit signing off.